वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन द्वारा। और वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ऐसा कह रही है कि रिप्रोडक्टिवली हेल्दी पर्सन हम उस पर्सन को कहेंगे जो physically, emotionally, behaviourally and socially well है। इन चैलेंजेस से निपटने के लिए दुनिया में पहली बार, दुनिया में पहली बार सबसे पहले हम बात करके चले तो एक प्रोग्राम लॉन्च हुआ, that is family planning programme. ये इनिशिएट हुआ 1951 में। आपने पढ़ा था फीटस कब होता है, बनता है, हमने बोला जब एम्ब्रियो के around extra embryonic membrane, protective membrane बन जाती है आफ्टर इंप्लांटेशन, तो हम उसको क्या बोल देते हैं, फीटस बोल देते हैं। हेलो बच्चों, नमस्कार, जय pw. क्या हाल चाल है? उम्मीद करता हूं पूरी की पूरी रसगुल्ला आर्मी एकदम खुश होगी, एकदम स्वस्थ होगी और बहुत अच्छे से पढ़ाई कर रही होगी। तो दोस्तों याद होगा आपको प्रीवियस लेक्चर में हम ह्यूमन रिप्रोडक्शन वाला चैप्टर डील कर चुके थे। अब उससे अगला जो चैप्टर हम डील करने वाले हैं वो अपने पास है reproductive health. मतलब इस चैप्टर को ऐसे समझिए कि इसमें ह्यूमन रिप्रोडक्शन वाला जो चैप्टर था उसके कई सारे बेहतरीन कंसेप्ट्स को यूज किया जाएगा। मतलब एक तरह से एप्लीकेशन बेस्ड चैप्टर आप इसको मानिए। अब सवाल था सर सबसे पहले ये बताइए यहां पे कि इस reproductive health का मतलब क्या होता है। बच्चे reproductive health को डिफाइन करने के लिए सबसे पहले reproductive health की डेफिनेशन जो दी गई वो दी गई यहां पे WHO, that is World Health Organization द्वारा। और वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ऐसा कह रही है कि रिप्रोडक्टिवली हेल्दी पर्सन हम उस पर्सन को कहेंगे जो फिजिकली, जो physically, emotionally, behaviourally and socially well है। तो ऐसा पर्सन जो फिजिकली फिट है, इमोशनली फिट है, बिहेवियरली फिट है एंड सोशली वेल है, ऐसे इंसान को हम क्या कहेंगे कि वो रिप्रोडक्टिवली फिट है। तो रिप्रोडक्टिव फिटनेस को डिफाइन करने के लिए हम कितने पैरामीटर्स काम में ले रहे हैं? चार। That is physical fitness देख रहे हैं, फिर उसकी हम बात कर रहे हैं, वो बात कर रहे हैं इमोशनल फिटनेस के बारे में, बिहेवियरल फिटनेस के बारे में एंड सोशल फिटनेस कि वो सोशली वेल है कि नहीं है। इन चारों चीजों में जो आदमी वेल है हम उसे कहेंगे वो रिप्रोडक्टिवली फिट है। अब हुआ क्या था कि जब इंडिया आजाद हुआ, मतलब at the time of independence जो था वो हमारी मेडिकल फैसिलिटी पूरी की पूरी बिगड़ी हुई थी, बहुत खराब हालत में थी। बहुत सारे लोग जो थे उनकी तरह तरह की बीमारियों की वजह से मौतें हो रही थी। हमने बोला मां जो थी वो बच्चे को जन्म देते टाइम मर जा रही थी, मदर मतलब मदर मोर्टेलिटी रेट भी बहुत ज्यादा थी, जन्म के समय बच्चे की मृत्यु हो रही थी, that is infant mortality rate भी बहुत ज्यादा थी, डेथ रेट भी बहुत ज्यादा थी। यस, अब एक प्रॉब्लम और एक चैलेंज और आ रहा था, वो चैलेंज ये आ रहा था कि पॉपुलेशन बहुत तेजी से बढ़ रही थी और उसकी बड़ी वजह एक अपने पास आ रही थी कि लोगों में अवेयरनेस की कमी थी। बहुत सारे लोग जो थे वो ऐसा चाहते थे कि बिना हमारी सेक्सुअल लाइफ डिस्टर्ब हुए, हम सेक्सुअल लाइफ डिस्टर्ब हुए हम हम प्रेगनेंसी को अवॉइड करना चाहते थे, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं प्रॉब्लम आ रही थी। मतलब अनवांटेड प्रेगनेंसीज की संख्या बढ़ रही थी, लोग जो थे उनको छोटी फैमिली वगैरह के बारे में ज्यादा ज्ञान नहीं था। तो ये बहुत सारे चैलेंजेस कंट्री के सामने थे। इन चैलेंजेस से निपटने के लिए दुनिया में पहली बार, दुनिया में पहली बार सबसे पहले हम बात करके चले तो एक प्रोग्राम लॉन्च हुआ, that is family planning programme. ये इनिशिएट हुआ 1951 में। ध्यान रखना 1951 में फैमिली प्लानिंग प्रोग्राम शुरू हुआ और ये फैमिली प्लानिंग शुरू हुआ प्रोग्राम जो था वो पूरी दुनिया में सबसे पहले किसने शुरू किया? Firstly initiated by India. तो मैंने बोला जब भी पूछे पूरी दुनिया में सबसे पहले किसने शुरू किया, तो हमने बोला फर्स्टली स्टार्टेड बाय इंडिया। पूरी दुनिया में सबसे पहले ये जो प्रोग्राम था ये इंडिया ने शुरू किया। इंडिया ने शुरू किया कब? आप कहोगे 1951 में। 1951 में इंडिया ने शुरू किया। फिर समय के साथ साथ धीरे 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 इसमें बदलाव किए गए और जरूरत के हिसाब से और नई चीजें इसमें ऐड की गई। वर्तमान में हम इसको जानते हैं आरसीएच के नाम से। वर्तमान में हम इसको किस नाम से जानते हैं? वर्तमान में हम इसको आरसीएच के नाम से जानते हैं और इसकी फुल फॉर्म आपको याद रखनी है। फुल फॉर्म है reproductive and child health care programme. क्या है? Reproductive and child health care programme के नाम से जानते हैं। यस, अब अपने पास आता है एक और बड़ा प्यारा सा कंसेप्ट। एक बड़ा प्यारा सा कंसेप्ट है वो अपने पास है एमनियोसेंटेसिस। सबसे पहली बात तो यह थी कि सर ये एमनियोसेंटेसिस करते क्या है, करते कब है? बेटा एमनियोसेंटेसिस लगभग फीमेल की प्रेगनेंसी के फिफ्टींथ और सिक्सटींथ वीक में किया जाता है। मतलब, मतलब ये प्रेगनेंसी के चौथे महीने में सेकंड ट्राइमेस्टर में किया जाता है और सेकंड ट्राइमेस्टर की भी शुरुआत में, क्योंकि आपने रिप्रोडक्शन वाले चैप्टर में पढ़ा था कि थर्ड मंथ ऑफ प्रेगनेंसी जब खत्म होता है तब तक जो एम्ब्रियो होता है, जो फीटस होता है, उसकी बॉडी के मोस्टली ऑर्गन्स बन चुके होते हैं। उसके बाद, उसके बाद चौथे महीने के शुरू में ही हमने बोल दिया, या चौथा महीना that is 15 to 16 week के दौरान ही ये टेस्ट कर सकते हैं। इसमें क्या करते हैं, बड़े ध्यान से देखना। आपने पढ़ा था फीटस कब होता है, बनता है, हमने बोला जब एम्ब्रियो के around extra embryonic membrane protective membrane बन जाती है आफ्टर इंप्लांटेशन, तो हम उसको क्या बोल देते हैं, फीटस बोल देते हैं। तो देखो इस फीटस के चारों तरफ ये पीले रंग की मेम्ब्रेन दिखाई दे रही है, इस मेम्ब्रेन को बोलते हैं एमनियोन मेम्ब्रेन, जो कि रूबर सेल से बनती है। और फीटस और एमनियोन के बीच में ये कैविटी दिखाई दे रही है, इस कैविटी को बोलते हैं एमनियोटिक कैविटी। कौन सी कैविटी बोलते हैं? इस कैविटी को हम बोलते हैं एमनियोटिक कैविटी। इस एमनियोटिक कैविटी में फ्लूइड मटेरियल भरा है जिसे बोलते हैं एमनियोटिक फ्लूइड। एमनियोटिक फ्लूइड। अब बच्चे बड़े ध्यान से गौर फरमा के देखिएगा मेरे दोस्त, ये एमनियोटिक फ्लूइड जो है ये जो कि एमनियन कैविटी में भरा हुआ है। अब देखो फीटस इस एमनियोटिक फ्लूइड के डायरेक्टली कांटेक्ट में है कि नहीं है? आप कहोगे सर बिल्कुल है। तो फीटस की बॉडी से अगर कोई डेड सेल गिरेगी या सेल टूट के अलग होगी तो वो किस में गिरेगी? एमनियोटिक फ्लूइड में गिरेगी। फीटस की बॉडी के कुछ एक्सक्रीटरी सबस्टेंस जो थे वो कहां गिरेंगे? वो एमनियोटिक फ्लूइड में गिरेंगे। तो कहने का मतलब जब भी कोई कहे कि इस एमनियोटिक फ्लूइड में है क्या, तो हमने बोला इस एमनियोटिक फ्लूइड में फीटस के शरीर की सेल भी है और फीटस के शरीर से निकलने वाले कुछ केमिकल मटेरियल है वो भी डिसॉल्व्ड फॉर्म में प्रेजेंट है। किसमें? इस एमनियोटिक फ्लूइड में। तो हम लोग क्या काम करते हैं, फीमेल की प्रेगनेंसी के फिफ्टींथ एंड सिक्सटींथ वीक में एक वेरी फाइन निडल की हेल्प से, इस निडल की हेल्प से इस एमनियोटिक कैविटी से इस एमनियोटिक फ्लूइड को कलेक्ट करते हैं और उस एमनियोटिक फ्लूइड का लैब में एनालिसिस करते हैं। तो पूछेगा सर उसका एनालिसिस करके हम किस चीज को डिटेक्ट कर सकते हैं? बेटा इस एमनियोटिक फ्लूइड को एनालिसिस करके हम इस डेवलपिंग फीटस में, मां के पेट में जो बच्चा है इसमें कोई क्रोमोसोमल डिसऑर्डर तो नहीं है, चेक कर सकते हैं। इसमें कोई जेनेटिक डिसऑर्डर तो नहीं है, चेक कर सकते हैं। इसमें कोई मेटाबॉलिक डिसऑर्डर तो नहीं है, ये भी चेक कर सकते हैं। और साथ ही साथ हम ये भी पता लगा सकते हैं कि मां के पेट में जो ये बच्चा है ये बेबी बॉय है कि बेबी गर्ल है। मतलब हम इस एमनियोटिक फ्लूइड को चेक करके, that is इस एमनियोसेंटेसिस के द्वारा ये जो डेवलपिंग फीटस था इसका जन्म से पहले ही जेंडर पता कर सकते हैं, सेक्स डिटर्मिनेशन कर सकते हैं, ये पता कर सकते हैं कि ये लड़का है कि लड़की है। तो अब सवाल तो सबसे बड़ा ये था कि एमनियोसेंटेसिस को लागू क्यों किया गया था, क्यों कहा गया था कि भैया ये टेस्ट करवा लो। ये इसलिए किया गया था कि ये बच्चा जो मां के पेट में था इसमें कोई क्रोमोसोमल डिसऑर्डर होगा तो हमें पता चल जाएगा, जेनेटिक डिसऑर्डर होगा तो पता चल जाएगा, मेटाबॉलिक डिसऑर्डर होगा तो पता चल जाएगा। मतलब ये पता चल जाएगा कि मां के पेट में जो बच्चा है वो हेल्दी है कि किसी ना किसी बीमारी से सफर कर रहा है। अगर वो कोई इस तरह की घातक बीमारी से सफर कर रहा होगा तो मां उसका अबॉर्शन करा लेगी, प्रेगनेंसी को टर्मिनेट कर देगी।
लेकिन लोगों ने क्या काम किया, लोगों ने इन चीजों को, इन डिसऑर्डर को पता लगाने की बजाय इस टेक्नोलॉजी का मिसयूज शुरू कर दिया। उन्होंने इस टेक्नोलॉजी का भरपूर यूज किया किस चीज में, सेक्स डिटर्मिनेशन में। उन्होंने इस टेक्नोलॉजी का भरपूर यूज किया किसमें, सेक्स डिटर्मिनेशन में। तो ध्यान रखना, जब सेक्स डिटर्मिनेशन में यूज किया गया तो वो जन्म से पहले ही पता लगा लेते कि मां के पेट में जो बच्चा है वो बेबी बॉय है कि गर्ल है, और अगर वो लड़की होता तो वो उसको अबॉर्ट करा देते, वो उसको अबॉर्ट करा देते। तो जब लगातार ये केसेस बहुत बहुत ज्यादा बढ़ने लगे तो आप देख रहे हैं उसी की वजह से पूरा का पूरा सेक्स रेशियो जो था वो गड़बड़ा गया, सेक्स रेशियो बहुत गड़बड़ा गया, लड़कियों की संख्या कंपैरेटिवली बहुत बहुत कम है। मतलब अब हालत यह है कि भाई साहब गवर्नमेंट को कदम उठाना पड़ा कि अगर कोई भी डॉक्टर ऐसा करता पाया गया या कोई भी कपल ऐसा करता पाया गया कि वो इस एमनियोसेंटेसिस के द्वारा या मैं कहूं जन्म से पहले बच्चे के सेक्स डिटर्मिनेशन के बारे में पता करता पाया गया, ये चेक करवाता पाया गया कि भैया हमें तो पहले ही बता दो कि मां के पेट में जो बच्चा है वो लड़की है कि लड़की है, तो ये लड़का है कि लड़की है, तो ये कानूनी अपराध होगा, उन्हें बाकायदा सजा होगी। और इसी वजह से गवर्नमेंट ने क्या काम किया, ये जो एमनियोसेंटेसिस है इसको लीगली बैन कर दिया, लीगली बैन कर दिया। किस लिए बैन कर दिया? ताकि फीमेल भ्रूण की हत्या के रिस्क को अवॉइड किया जा सके, अवॉइड किया जा सके, इसलिए इसको लीगली बैन कर दिया, लीगली बैन कर दिया। क्या लीगली बैन कर दिया? किसको? एमनियोसेंटेसिस के द्वारा सेक्स डिटर्मिनेशन को। ये काम तो करवा सकते हो, लेकिन ये जो अपने पास, ये जो अपने पास चौथे वाला जो अपन ने लिख रखा है ये वाला, इसको लीगली बैन कर दिया कि नहीं भैया, इस एमनियोसेंटेसिस के द्वारा आप एम्ब्रियो का सेक्स डिटर्मिनेशन नहीं करवा सकते, नहीं करवा सकते, नहीं करवा सकते। यस, तो हमने बोला कि ये कंसेप्ट याद रखना है जो कि बेहद इंपॉर्टेंट है। हम थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। सवाल था सर, जैसे कि आपको पता है कि दुनिया की पॉपुलेशन बहुत तेजी से बढ़ रही है। हाँ भैया, दुनिया की पॉपुलेशन बहुत तेजी से बढ़ रही है और उस पॉपुलेशन में भी इंडिया का योगदान भी बहुत बहुत ज्यादा है। इंडिया का योगदान दुनिया की पॉपुलेशन में इतना ज्यादा है कि आज हम गर्व से कह सकते हैं कि दुनिया में हर सिक्स्थ पर्सन, हर छठा आदमी एक हिंदुस्तानी है, हर छठा इंसान एक हिंदुस्तानी है। और जितनी ऑस्ट्रेलिया की पॉपुलेशन है, इतनी पॉपुलेशन तो हर साल इंडिया में बढ़ती है। हर साल एक ऑस्ट्रेलिया की पॉपुलेशन के बराबर तो बच्चे पैदा होते हैं। कहां पे? हमारे भारत में।
अब सवाल था सर इंडिया की पॉपुलेशन बहुत तेजी से बढ़ रही है, वर्ल्ड की पॉपुलेशन भी बहुत तेजी से बढ़ रही है, तो अगर हम इंडिया में इस चीज को स्टडी करें तो बताओ ना इंडिया की पॉपुलेशन इतनी तेजी से क्यों बढ़ रही है? बेटा इंडिया की पॉपुलेशन बढ़ने की सबसे बड़ी वजह को जब स्टडी करना शुरू किया तो पता चला कि हमने अलग-अलग टाइप के हेल्थ केयर प्रोग्राम शुरू कर दिए। जगह जगह पे अपने देखा गवर्नमेंट ने हॉस्पिटल्स खोल, खोलना शुरू कर दिया। कोई भी बीमारी होती है उसको हम अर्ली स्टेज में डायग्नोसिस करके ट्रीटमेंट कर लेते हैं। तो ये बहुत सारी वजह थी जिसकी वजह से डेथ होने के चांस घट गए, मतलब लगातार डेथ रेट घटी। पहले क्या होता था? पहले ऐसा होता था कि मां जब बच्चे को जन्म देती थी तो जन्म देते टाइम पे मां की मृत्यु हो जाती थी, मतलब मदर मोर्टिलिटी रेट बहुत ज्यादा थी। लेकिन आजकल मोस्टली डिलीवरीज जो है, मोस्टली डिलीवरीज जो है वो हॉस्पिटल में होती है। जब फीमेल कंसीव करती है तब से लेकर डिलीवरी तक वो लगातार डॉक्टर के सुपरविजन में होती है। इसीलिए हमने बोला मदर मोर्टिलिटी रेट जो थी वो भी लगातार घट रही है, लगातार घट रही है। अब हुआ क्या, हमने बोला मोस्टली डिलीवरी जो थी वो हॉस्पिटल्स में हो रही है, प्रेगनेंसी के पूरे के पूरे टाइम पीरियड मां जो है वो डॉक्टर के कांटेक्ट में रहती है, तो डॉक्टर उनको एग्जामिन करके जांच करके बताती रहती है कि मां और पेट में पल रहा बच्चा दोनों के दोनों एकदम स्वस्थ है। और डिलीवरी के बाद भी, डिलीवरी के बाद भी बच्चे की प्रॉपर केयर की जाती है, मां की भी प्रॉपर केयर की जाती है, जिससे जच्चा एंड बच्चा दोनों के दोनों क्या रहते हैं, एकदम हेल्दी रहते हैं। तो मैंने बोला यही एक बड़ी वजह थी कि मदर मोर्टिलिटी रेट भी घटी और जन्म के समय बच्चे के मरने के चांस भी कम हुए, that is infant mortality rate भी घटी। तो डेथ रेट घटी, मदर मोर्टिलिटी रेट घटी, इन्फेंट मोर्टिलिटी रेट घटी, तो इनकी वजह से पॉपुलेशन बढ़ी। और क्या वजह थी? अब देखो हम बार बार ये कहते हैं कि इंडिया तो नौजवानों का देश है, हमारी मोर देन 60% पॉपुलेशन है वो 30 से 40 साल की उम्र की पॉपुलेशन है, और ये 30 से 40 साल की एज वो एज होती है जिसे अपन बोलते हैं रिप्रोड्यूसिबल एज। कौन सी एज बोलते हैं? रिप्रोड्यूसिबल एज। तो हमने बोला कि हमारे इंडिया की बहुत बड़ी पॉपुलेशन रिप्रोड्यूसिबल एज में है, और अगर वो रिप्रोड्यूसिबल एज में है तो वो रिप्रोडक्शन करेगी, रिप्रोडक्शन करेगी तो बच्चे पैदा होंगे, और बच्चे पैदा होंगे तो पॉपुलेशन बढ़ेगी। तो हमारा इंडिया नौजवानों का देश है, इसकी वजह से भी यहां पे पॉपुलेशन बढ़ रही है। अगली वजह क्या थी? एक बहुत बड़ी वजह और भी थी, वो थी इलिटरेसी। लोगों में शिक्षा की कमी थी, शिक्षा की कमी थी, मतलब उन हर इंसान ये चाहता था, हर इंसान ये चाहता था कि भाई साहब तेरी सेक्सुअल लाइफ प्रभावित बिल्कुल भी ना हो, लेकिन उनमें शिक्षा की कमी थी, इसलिए उन्होंने कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड को अपनाने में क्या करी, हिचकिचाहट करी, वो उनको एक्सेप्ट नहीं कर पाया। उन्हें लगा कि अगर तुमने ये कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड अपना लिए तो इनकी वजह से तेरे शरीर पे साइड इफेक्ट हो सकते हैं, तेरी सेक्सुअल लाइफ खराब हो सकती है। यस, तो इस तरह के कुछ मिथ्स लोगों में फैल गए अशिक्षा की वजह से, और बहुत सारे लोग ऐसे थे जिनको इनके बारे में कोई आइडिया ही नहीं था, तो इसलिए उन्होंने अपनी नॉर्मल लाइफ जी, और जब नॉर्मल लाइफ जी तो इस वजह से बहुत सारी अनवांटेड प्रेगनेंसीज हो गई। फिर उन्होंने कह दिया ये तो भगवान की देन है, हम इसमें कुछ नहीं कर सकते। ये भी एक पॉपुलेशन बढ़ने का बहुत बड़ा वजह रहा। अब सवाल था सर, अगर पॉपुलेशन के बारे में बात करके चले, हम 2001 की सेंसस रिपोर्ट को देखें बेटा, अगर 2001 की सेंसस रिपोर्ट को देखें तो हम कहेंगे कि पॉपुलेशन ग्रोथ रेट जो हमारी है वो अबाउट 1.7% पर ईयर है। हमारी पॉपुलेशन ग्रोथ रेट क्या है? अबाउट 1.7% पर ईयर हमारी पॉपुलेशन ग्रोथ है। अगर यही डेटा हम स्टडी करें according to the census of 2011, 2011 की सेंसस के हिसाब से करें तो पॉपुलेशन तो यहां पे भी बढ़ी है, लेकिन वो अभी भी लेस देन 2% पर ईयर है, लेस देन 2% पर ईयर है, मतलब 1.7 से तो ज्यादा हो गई, लेकिन अभी 2 पूरी न हुई, नहीं हुई। ये किसकी सेंसस के हिसाब से? 2011 की सेंसस के हिसाब से डेटा है। अब सवाल था सर, हमें ये तो पता चल गया ये दोनों के दोनों डेटा देख के कि पॉपुलेशन तो बहुत तेजी से बढ़ रही है, पॉपुलेशन तो बहुत तेजी से बढ़ रही है, और बढ़ने की मोटी मोटी वजह भी हमें पता चल गई। अब इस पॉपुलेशन को कंट्रोल कैसे करें? बेटा बेटा सबसे बेटा सबसे इंपॉर्टेंट सवाल यही था कि पॉपुलेशन को कंट्रोल कैसे करें। तो पॉपुलेशन को कंट्रोल करने के लिए अपनी गवर्नमेंट ने कई तरह की चीजों को इंप्लीमेंटेशन में लिया। सबसे पहले उसने कहा कि पॉपुलेशन की सबसे बड़ी वजह क्या है? सबसे बड़ी वजह यह है कि इंसान ये चाहता है, कपल ये चाहता है कि उसकी सेक्सुअल लाइफ बिना डिस्टर्ब हुए ही वो अनवांटेड प्रेगनेंसीज जो था उनको अवॉइड कैसे करे। तो इसके लिए गवर्नमेंट ने सबसे important important most important step उठाया, और वो मोस्ट इंपॉर्टेंट स्टेप क्या था कि लोगों को लोगों को मोटिवेट किया कि तुम कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड्स यूज करो, कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड्स यूज करो। चले भैया, यस, लोगों को यूज मोटिवेट किया कि तुम कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड्स यूज करो ताकि तुम अनवांटेड प्रेगनेंसी को अवॉइड कर सको और छोटे परिवार को अपना सको। तो हमने बोला हमने बोला कि इन्होंने मोस्ट इंपोर्टेंट मोस्ट इंपॉर्टेंट मैथ जो टेक्निक जो थी, जो तरीका अपनाया, वो अपनाया कि लोगों को कहा कि तुम छोटे परिवार को अपनाओ और ज्यादा से ज्यादा कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड्स को यूज करो। अब सवाल था सर लोग छोटा परिवार अपनाए उसके लिए गवर्नमेंट ने क्या काम किया? उन लोगों को सबसे पहले तो छोटा परिवार अपनाने की सलाह दी गई और उसका अपनाने का तरीका क्या था? अनवांटेड प्रेगनेंसी को अवॉइड करना, इसके लिए कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड आप यूज करो। दूसरा, गवर्नमेंट ने लगातार लगातार हमने बोला अलग अलग तरह से एडवर्टाइजमेंट किया, एडवर्टाइजमेंट किया, वो पोस्टर के द्वारा, मतलब प्रिंटेड मीडिया के द्वारा, रेडियो के द्वारा, टेलीविजन के द्वारा, तरह तरह के अब इन्होंने एडवर्टाइजमेंट दिए जिसमें एक छोटे परिवार को दिखाया गया और उस छोटे परिवार के साथ एक स्लोगन भी लिखा गया, छोटा परिवार सुखी परिवार, या हम दो हमारे दो, यस, या फिर बच्चे दो ही अच्छे। और आजकल तो बहुत सारे सिटीज में जो वर्किंग कपल होता है वो एक ही बच्चे को प्रिफर करता है, मतलब उनका तो कंसेप्ट हो गया हम दो हमारा एक, इस कंसेप्ट पे आगे बढ़ रहे हैं। बोला सर अच्छा और क्या किया गया? गवर्नमेंट ने क्या देखा कि हमारे कुछ एरियाज में बाल विवाह कर दिया जाता है, अर्ली एज में शादी कर दी जाती है, और अर्ली एज में शादी कर दी, ये भी पॉपुलेशन बढ़ने की एक वजह थी। तो गवर्नमेंट ने क्या काम किया, कानूनी तरीके से शादी की एज जो थी वो बढ़ा दी। गवर्नमेंट ने फिक्स कर दिया कि शादी के लिए, शादी के लिए फीमेल की एज कम से कम 18 साल, that is 18 years होनी चाहिए, एंड मेल की एज है वो 21 इयर्स होनी चाहिए, 21 इयर्स होनी चाहिए, ताकि हम पॉपुलेशन को कंट्रोल कर पाए। नेक्स्ट, एक और काम गवर्नमेंट ने किया। गवर्नमेंट ने क्या काम किया, लोगों को मोटिवेट करने के लिए कि वो छोटी फैमिली अपनाए तो क्यों अपनाए, स्मॉल फैमिली अपनाए तो क्यों अपनाए, गवर्नमेंट ने तरह तरह की स्कीम लागू की। स्कीम लागू की और ये कह दिया, जैसे उन्होंने कह दिया कि भैया गवर्नमेंट नौकरी केवल उन्हीं की लग सकती है जिनके दो बच्चे तक है, जिसके भी दो से ज्यादा बच्चे होंगे उनको गवर्नमेंट नौकरी का बेनिफिट नहीं मिलेगा, जिनके भी दो से ज्यादा बच्चे होंगे वो कोई भी चुनाव नहीं लड़ सकता, या जिनके भी दो से ज्यादा बच्चे होंगे वो गवर्नमेंट की किसी स्कीम का फायदा नहीं ले सकता। या हमने बोला इस तरह से इन्होंने इसको प्रमोट किया, मतलब छोटी फैमिली वाले लोगों को कुछ इंसेंटिव देने की, कुछ सहायता देने की, कुछ बेनिफिट देने की कोशिश की, ताकि उस लालच में आके लोग जो थे वो छोटी फैमिली को एक्सेप्ट करें, छोटी फैमिली को अपनाएं। चले जी आगे की बात करते हैं। अब सवाल था सर आप हमें बताइए कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड्स कौन कौन से हैं। हमने बोला सबसे पहला सवाल दिमाग में आता है सर कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड का यूज क्या था? अरे कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड का यूज था कि कपल जो था उनकी सेक्सुअल लाइफ को बिना अफेक्ट किए हुए हम अनवांटेड प्रेगनेंसीज को अवॉइड कर सके, यही कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड का यूज था। अब ये कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड अपने पास कई सारे हैं, लाइक नेचुरल मेथड और ट्रेडिशनल मेथड, अगला बैरियर मेथड, अगला हार्मोनल मेथड जिसमें ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव भी आते हैं, इंप्लांट भी आते हैं, इंजेक्टेबल्स भी आता है, इंट्रायूट्राइन डिवाइसेस, अपने पास सर्जिकल मेथड या स्टेरिलाइजेशन मेथड। ये अलग अलग तरह के कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड्स है, ये अलग अलग तरह के कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड्स है। यस, सवाल है गुरुजी, ठीक है। अब ये बताइए कि ये तो कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड है, लेकिन गुरुजी अगर कोई इंसान कॉन्ट्रासेप्टिव को यूज करता है तो एक अच्छी और एक आइडियल कॉन्ट्रासेप्टिव के कैरेक्टरिस्टिक फीचर क्या होने चाहिए? बिल्कुल हमारी एनसीईआरटी माता ने एक आइडियल कॉन्ट्रासेप्टिव के जो फीचर्स है वो दिए हुए हैं, देखिएगा। बोला एक आइडियल कॉन्ट्रासेप्टिव, एक अच्छी कॉन्ट्रासेप्टिव वो है जो इजीली हर जगह पे अवेलेबल हो। नेक्स्ट, यूजर फ्रेंडली हो कि कोई भी यूजर है वो उसे आसानी से यूज कर सके। लीस्ट साइड इफेक्ट हो, यूजर अगर कोई उसे यूज करता है तो उसके शरीर पे कोई भी हार्मफुल इफेक्ट ना पड़े। और अगली इंपॉर्टेंट बात, सेक्सुअल लाइफ जो थी वो बिल्कुल भी अफेक्टेड ना हो, ना तो डिजायर ऑफ सेक्सुअल इंटरकोर्स में, ना सेक्सुअल ड्राइव में कोई भी कोई भी प्रॉब्लम ना हो। नेक्स्ट, ये बहुत इफेक्टिव हो, मतलब अगर कोई पर्सन कॉन्ट्रासेप्टिव यूज करता है तो वो किस लिए यूज करता है? ताकि वो अनवांटेड प्रेगनेंसीज को रोक सके। तो यूज करने के बाद प्रेगनेंसीज जो थी वो कम होनी चाहिए, प्रेगनेंसी के चांस क्या होने चाहिए? बहुत ज्यादा कम होने चाहिए। नेक्स्ट, रिवर्सिबल हो। रिवर्सिबल की क्या जरूरत थी? मतलब अगर एक कपल चाहता है कि अभी हमें बच्चा पैदा नहीं करना, तो जब तक वो कॉन्ट्रासेप्टिव यूज करे तब तक फीमेल कंसीव नहीं करनी चाहिए। लेकिन अगर वो चाहते हैं कि हमें बच्चा पैदा करना है और वो उस कॉन्ट्रासेप्टिव का यूज करना बंद कर देता है तो दोबारा पहले की तरह ही हो जाना चाहिए। मतलब कॉन्ट्रासेप्टिव यूज करना बंद करने के बाद वो कपल जो था, जो प्लान कर रहा है, बेबी प्लान कर रहा है, मतलब फीमेल जो थी जो कंसीव होना चाहती है, बच्चा पैदा करना चाहती है, तो फीमेल कंसीव होनी चाहिए, प्रेगनेंसी होनी चाहिए। यस, इसे बोला हमने रिवर्सिबल। अब हम एक एक करके बात करते हैं। सबसे पहला मेथड है नेचुरल मेथड। हमने बोला जब भी नेचुरल मेथड के बारे में बात करके चले तो इस नेचुरल मेथड की सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे खास बात क्या है? वो सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे खास बात यह है कि इस नेचुरल मेथड में हम कोई डिवाइस यूज नहीं करते। हमने बोला जब भी बात करके चले तो याद रखना इसमें नो डिवाइस, इसमें हम कोई डिवाइस यूज नहीं करते, हम इसमें कोई मेडिसिन यूज नहीं करते। हमने बोला नो मेडिसिन, हमने बोला इसमें कोई डिवाइस यूज नहीं करते, कोई मेडिसिन यूज नहीं करते। अरे जब बाहर की कोई चीज यूज ही नहीं करी तो आप मेरे को बताओ क्या साइड इफेक्ट होगा? हमने बोला ऑलमोस्ट नील। जब भी पूछे साइड इफेक्ट, हमने बोला ऑलमोस्ट नील। साइड इफेक्ट क्या है? हमने बोला ऑलमोस्ट नील, लेकिन फेलियर रेट जो है वो है बहुत बहुत ज्यादा। फेलियर रेट जो है वो है इसकी बहुत बहुत ज्यादा, फेलियर रेट है इसकी बहुत बहुत ज्यादा। बोला सर नेचुरल मेथड में कौन कौन से मेथड रखे? बच्चे नेचुरल मेथड जो है, इस नेचुरल मेथड के बारे में जब भी बात करें तो नेचुरल मेथड में हम तीन चीजों के बारे में बात कर रहे हैं। पहला मैं बात कर रहा हूं पीरियोडिक एब्स्टिनेंस या रिदम मेथड। पीरियोडिक एब्स्टिनेंस और रिदम मेथड। हमने बोला किसी भी इंसान में मेंस्ट्रुअल साइकिल का जो टाइम होता है वो मान लीजिए हमने बोला 28 दिन का टाइम होता है। हमने बोला ये एक से लेके ट्वेंटी एट्थ डे है, 28 और 29 डे का टाइम होता है। हमने बोला इस मेंस्ट्रुअल साइकिल के टाइम में वो जो इंसान है, वो जो फीमेल है, उसमें फोर्टीन्थ डे जो होता है, फोर्टीन्थ डे जो होता है वो होता है ओव्यूलेशन का, ओव्यूलेशन का। चले भैया, तो होता क्या है, हमें पता है फीमेल में फोर्टीन्थ डे पे ओव्यूलेशन होगा, तो सलाह क्या दी जाती है कि जब फीमेल में फोर्टीन्थ डे पे ओव्यूलेशन होगा तो ये मेरे पास कौन सा है, हमने बोला टेंथ डे, इधर मेरे पास कौन सा है, हमने बोला सेवनटीन्थ डे। तो सलाह ये दी जाती है, ये दी जाती है कि इस टेंथ से इस सेवनटीन्थ डे तक का जो पीरियड है, इस पीरियड को अपन बोलते हैं बेटा फर्टाइल पीरियड। इसको क्या बोलते हैं? इस पीरियड को बोलते हैं फर्टाइल पीरियड। तो सलाह ये दी जाती है कि इस टेन से सेवनटीन्थ डे का जो पीरियड है, मतलब, मतलब ये हुआ ओव्यूलेशन से तीन चार दिन पहले और ओव्यूलेशन के तीन चार दिन बाद तक सेक्सुअल इंटरकोर्स को अवॉइड करना है, कोइटस को अवॉइड करना है, ताकि फर्टिलाइजेशन के चांस क्या हो जाए, कम हो जाए, नहीं रहे। तो हमने बोला प्रेगनेंसी को अवॉइड किया जा सकता है। अगला मेथड है, अगला मेथड मेरे पास है विड्रॉल और कोइटस इंटरप्टस। बेटा कोइटस इंटरप्टस और विड्रॉल मेथड में क्या होता है, जब male and female sexual intercourse कर रहे होते हैं तो मेल पीनिस को वेजाइना के अंदर इंसर्ट करता है अब ये क्या कहता है कि सेक्सुअल इंटरकोर्स करते टाइम पे जब मेल में सीमन बाहर निकलना हो, इजैक्यूलेशन होने वाला हो, तो मेल जो था वो इजैक्यूलेशन से पहले ही पीनिस को वेजाइना से बाहर निकाल ले। और जब सीमन को, स्पर्म को वेजाइना के अंदर छोड़ेगा ही नहीं तो फर्टिलाइजेशन नहीं होगा, फर्टिलाइजेशन नहीं होगा। ये कौन कहता है? ये कहता है विड्रॉल और कोइटस इंटरप्टस मेथड। नेक्स्ट, अगला है लैक्टेशनल एमिनोरिया। बेटा लैक्टेशनल एमिनोरिया क्या था? ये लैक्टेशनल एमिनोरिया फीमेल का लैक्टेशन पीरियड था। याद करो, बच्चे के जन्म के बाद मां बच्चे को दूध पिलाती है। मां बच्चे को क्या करती है? दूध पिलाती है, ब्रेस्ट फीडिंग कराती है। और जब मां बच्चे को दूध पिलाएगी तो मां के शरीर में प्रोलैक्टिन हार्मोन का लेवल क्या होगा? बहुत बहुत ज्यादा। तो ये लैक्टेशनल एमिनोरिया वाला जो केस था, इसमें हमने बोला कि फीमेल में प्रोलैक्टिन हार्मोन जो था उसका लेवल क्या होगा? वो होगा बहुत बहुत ज्यादा। और कब तक? हम लगभग सिक्स मंथ्स तक बात करके चलते हैं। हमने बोला डिलीवरी के लगभग छह महीने तक के टाइम के बारे में बात करते हैं कि जब प्रोलैक्टिन हार्मोन का लेवल क्या होता है? बहुत बहुत ज्यादा। और जब फीमेल के शरीर में प्रोलैक्टिन हार्मोन का लेवल बहुत बहुत ज्यादा होगा तो इस टाइम पे फीमेल में ना तो ओवा का फॉर्मेशन होगा, ना ओव्यूलेशन होगा, ना फीमेल में मेंस्ट्रुअल साइकिल आएगा। तो हमने बोला ये जो डिलीवरी से लगभग छह महीने का टाइम हम बोलते हैं, जब फीमेल में बहुत ज्यादा लैक्टेशन होता है, बहुत ज्यादा मिल्क प्रोडक्शन होता है, मतलब उसके ब्लड में प्रोलैक्टिन हार्मोन का लेवल होता है बहुत ज्यादा, इस टाइम में फीमेल में फर्टिलाइजेशन के चांस पॉसिबल नहीं है, क्योंकि वहां ना तो ओवा का डेवलपमेंट होता है, ना ओव्यूलेशन होता है, ना फीमेल में कोई मेंस्ट्रुअल साइकिल आता है। इसी वजह से chance of chance of fertilization बिल्कुल भी नहीं है, मतलब प्रेगनेंसी के चांस नहीं है। इसको ही अपन बोलते हैं lactational amenorrhoea, lactational amenorrhoea. Yes, ये था मेरे पास नेचुरल मेथड। नेचुरल मेथड के बाद अगला जो मेथड मेरे पास आता है बेटा, उसे बोलते हैं बैरियर मेथड। बच्चे ये बैरियर मेथड जो होते हैं ये मेल एंड फीमेल दोनों के लिए अवेलेबल है। बैरियर मेथड जो है ये मेल एंड फीमेल दोनों के लिए अवेलेबल है। ये बैरियर क्या है? अरे बैरियर तो कबाब में हड्डी है। ये कबाब में हड्डी क्या काम करती है? ये स्पर्म एंड ओवा को आपस में मिलने से रोकते हैं। इन बैरियर का काम था स्पर्म एंड ओवा को आपस में मिलने से रोकना, ताकि फर्टिलाइजेशन ना हो, ताकि फर्टिलाइजेशन ना हो। यही काम किसका था? बैरियर का। अब ये बैरियर की जगह क्या हो सकता है? हमने बोला इन बैरियर की फॉर्म में जो यूज किए गए उनको अपन बोल सकते हैं कॉन्डोम्स।
कॉन्डोम्स को भी बैरियर मेथड में यूज किया जाता है। अब मार्केट में जो कॉन्डोम्स आते हैं वो मेल के लिए मेल कॉन्डोम भी आता है, फीमेल के लिए फीमेल कॉन्डोम भी आता है, लेकिन ये कॉन्डोम जो होता है ये बहुत थिन रबर और लेटेक्स सीथ से बना हुआ है। किससे बना हुआ है? Made up of thin rubber और लेटेक्स सीथ से बना हुआ है। कॉन्डोम को केवल और केवल एक बार यूज किया जाता है, उसके बाद इसे फेंक दिया जाता है, इसलिए हमने बोला ये कैसे है, डिस्पोजेबल है। मैंने बोला मार्केट में मेल के लिए भी कॉन्डोम्स है एंड फीमेल के लिए भी कॉन्डोम्स है। मेल के लिए कॉन्डोम का बड़ा फेमस ब्रांड है that is निरोध, और फीमेल कॉन्डोम्स को बोलते हैं फेमिडोम्स। अब सवाल था सर ये कॉन्डोम्स क्या काम करते हैं? बेटा जब मेल फीमेल के साथ सेक्सुअल इंटरकोर्स करना चाहता है तो सेक्सुअल इंटरकोर्स से कोइटस से पहले मेल जो था वो पीनिस को कॉन्डोम से ढक लेता है। पीनिस को किससे ढक लेता है? कॉन्डोम से ढक लेता है। तो जो इजैक्युलेटेड सीमन है वो सारा का सारा किसमें रुक गया? कॉन्डोम में रुक गया, वो फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक में नहीं गया। मतलब, मतलब ये था जब फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक में सीमन नहीं गया, स्पर्म नहीं गया, तो फर्टिलाइजेशन नहीं होगा। चले इसी तरह फीमेल कॉन्डोम्स जो था उस फीमेल कॉन्डोम्स को फीमेल सेक्सुअल इंटरकोर्स और कोइटस से पहले इंसर्ट कर लेती है या उससे कवर कर लेती है वजाइना को और सर्विक्स पार्ट को, वजाइना को और सर्विक्स पार्ट को कवर कर लेती है। अब फीमेल ने वजाइना और सर्विक्स को कॉन्डोम से कवर कर लिया, अब मेल पीनिस को एंटर कराएगा, वो फीमेल के कॉन्डोम में एंटर कराएगा, तो जो सीमन जाएगा वो सारा का सारा किसमें इकट्ठा हो जाएगा? फीमेल के कॉन्डोम में। सेक्सुअल इंटरकोर्स के बाद फीमेल कॉन्डोम को वजाइना से बाहर निकालेगी और निकाल के फेंक देगी। मतलब वो सारा का सारा सीमन स्पर्म तो उस कॉन्डोम में था, वो फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक के अंदर नहीं गया, तो फर्टिलाइजेशन के कोई भी चांस नहीं है। तो याद रखना कॉन्डोम मेल के लिए भी है, फीमेल के लिए भी है, और इन कॉन्डोम के दो फायदे हैं। पहला फायदा तो ये फर्टिलाइजेशन को रोकते हैं, प्रेगनेंसी को अवॉइड करते हैं, और दूसरा STI that is sexually transmitted infections, या आप बोलते हो एसटीडी सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज जो थे उनके भी ट्रांसमिशन को रोकने का काम करते हैं। उसके अलावा और भी अपने पास है, और भी बैरियर्स है like cervical cap, vault, diaphragm. लेकिन खास बात यह है कि ये तो थिन रबर और लेटेक्स सीथ से बना हुआ था, ये थिक रबर से बने हुए हैं, और ये तीनों के तीनों कैसे हैं? रीयूजेबल। हमने बोला कंडोम तो मेल एंड फीमेल दोनों के लिए थे, जबकि ये जो होते हैं ये ओनली ओनली फीमेल के लिए होते हैं, ओनली ओनली फीमेल के लिए होते हैं। ये केवल और केवल फर्टिलाइजेशन को रोकते हैं। ये एसटीआई जो थे, सेक्सुअली ट्रांसमिटेड इंफेक्शन जो थे, उनको ट्रांसमिशन को नहीं रोक सकते, नहीं रोक सक-, रोक सकते। और ये केवल और केवल किसके लिए होते हैं? फीमेल्स के लिए होते हैं। यस, नेक्स्ट, अब सवाल था सर हार्मोनल मेथड। बेटा जब भी हार्मोनल मेथड के बारे में बात करें तो हमने बोला ये most widely used contraceptive methods है। इसमें क्या होता है, इसमें हम फीमेल जो थे उन फीमेल को आर्टिफिशियली सिंथेसाइज्ड प्रोजेस्ट्रोन और एस्ट्रोजन प्रोजेस्ट्रोन का कॉम्बिनेशन देते हैं। अब ये कॉम्बिनेशन हम चाहे तो tablets that is oral pill की फॉर्म में दे सकते हैं, हम चाहे तो स्किन के नीचे इंजेक्शन लगा के दे सकते हैं, या हम स्किन के नीचे एक ए, मैं को एक चिप लाइक स्ट्रक्चर जो था, या यहां पे स्किन के नीचे एक डिवाइस जिसे बोलते हैं इंप्लांट, वो लगा के दे सकते हैं। तो हम वन बाय वन करके बात करते हैं। सबसे पहला बात करते हैं ओरल पिल। बेटा यहां पे क्या काम करते हैं, जो फीमेल जो होती है उस फीमेल को हार्मोन की टैबलेट दी जाती है। अब वो टैबलेट जो होती है उनमें अकेला प्रोजेस्ट्रोन भी हो सकता है, सिंथेटिक प्रोजेस्ट्रोन भी हो सकता है और एस्ट्रोजन प्रोजेस्ट्रोन का कॉम्बिनेशन भी हो सकता है। लेकिन जनरली जो दवाइयां देते हैं उसमें एस्ट्रोजन एंड प्रोजेस्ट्रोन का कॉम्बिनेशन होता है और डेली बेसिस पे, डेली बेसिस पे फीमेल एक टैबलेट लेती है। कब? 21 दिन तक। मेंस्ट्रुअल साइकिल का टाइम कितना था? 28 दिन का। 21 दिन तक अपने पास रेगुलर बेसिस पे फीमेल एक टैबलेट लेगी, फिर सात दिन का गैप देगी, और जो सात दिन का गैप दिया उस सात दिन के गैप में ही फीमेल में ब्लीडिंग होती है, मेंस्ट्रुएशन होता है, that is bleeding phase आती है। ये मेरे पास किसकी कहानी थी? ओरल पिल्स की थी। ओरल पिल्स डेली लेती है, 21 दिन तक लेती है, सात दिन का गैप देगी, और जो गैप देगी उसी में क्या आएगा? मेंस्ट्रुअल साइकिल, और मेंस्ट्रुअल साइकिल के बाद दोबारा से इस साइकिल को ऐसे ही रिपीट कर देगी, लगातार 21 दिन तक फिर टैबलेट लेगी। ये मेरे पास कहानी थी ओरल पिल की। अब हमने बोला ओरल पिल तो हार्मोन्स की पिल है जिसमें अकेला सिंथेटिक प्रोजेस्ट्रोन भी हो सकता है और एस्ट्रोजन एंड प्रोजेस्ट्रोन का कॉम्बिनेशन भी हो सकता है। उसके अलावा क्या था सवाल था, सर ये तो ले लिया, लेकिन अगर कोई महिला लगातार हार्मोन की पिल लेगी तो उसके ब्लड में तो एस्ट्रोजन एंड प्रोजेस्ट्रोन का लेवल क्या हो जाएगा? बहुत बहुत हाई। हमने कहा हां, तो जब भी बोलेगा कि बताओ अगर फीमेल टैबलेट लेगी, कॉन्ट्रासेप्टिव पिल लेगी, तो उसके तो ब्लड में एस्ट्रोजन एंड प्रोजेस्ट्रोन का लेवल बहुत ज्यादा हाई हो जाएगा। हमने कहा हां, मतलब उससे क्या होगा? मैंने बोला एस्ट्रोजन प्रोजेस्ट्रोन दोनों का लेवल बहुत ज्यादा हाई होगा तो फीमेल में ओव्यूलेशन नहीं हो पाएगा। सबसे मेन काम इन पिल का यही था कि ये ओव्यूलेशन को रोकने का काम करेगी। पहली बात, यूट्रस की एंडोमेट्रियम जो है उसको अनसुटेबल बना देगी, किसके लिए? इंप्लांटेशन के लिए। यूट्रस की एंडोमेट्रियम है उसको अनसुटेबल बना देगी, किसके लिए? इंप्लांटेशन के लिए। नेक्स्ट, अपने बोला कि अपने पास सर्विक्स वाला जो पार्ट है उसमें भरा होता है म्यूकस, उस म्यूकस को बहुत गाढ़ा बना देगी ताकि स्पर्म जो था वो स्विमिंग करके एम्पुला भाग में नहीं पहुंच पाए, फर्टिलाइजेशन नहीं कर पाए।
हमने बोला ये पिल्स क्या काम करती है, ये पिल्स जो है ये फैलोपियन ट्यूब जो थी उसकी सिक्रेटरी नेचर एंड उसकी जो मोटिलिटी है उस मोटिलिटी को भी क्या कर देती है, इनहिबिट कर देती है, जिसकी वजह से, जिसकी वजह से स्पर्म ओवा तक नहीं पहुंच पाता। और आपको याद होगा जब तक sperm and ova simultaneously, simultaneously same time पे एम्पुला में नहीं पहुंचेंगे तब तक फर्टिलाइजेशन नहीं होगा। अब इन ओरल पिल की क्या खास बात है कि इनका साइड इफेक्ट जो है वो बहुत बहुत कम है और इफेक्टिव है ये बहुत बहुत ज्यादा, इसलिए बहुत सारी महिलाओं ने इन्हें इजीली एक्सेप्ट कर लिया, महिला इन्हें यूज करती है या यूज लेती है। नेक्स्ट अपने पास आता है एक कॉन्ट्रासेप्टिव पिल जो है जिसका नाम है सहेली। आपको बता दूं बेटा, ये जो सहेली नाम की पिल है ये मेरे पास एक नॉन हार्मोनल पिल है। ये मेरे पास एक नॉन हार्मोनल पिल है, मतलब ये एक ऐसी पिल है जिसमें कोई भी हार्मोन नहीं है, ना तो सिंथेटिक प्रोजेस्ट्रोन है और ना ही एस्ट्रोजन प्रोजेस्ट्रोन का कॉम्बिनेशन है, कोई भी हार्मोनल नहीं है। याद करो एस्ट्रोजन एंड प्रोजेस्ट्रोन हार्मोन कैसे होते हैं, स्टीरोइडल हार्मोन होते हैं। अरे जब इसमें कोई हार्मोन है ही नहीं, इसलिए हमने बोल दिया ये एक नॉन स्टीरोइडल कॉन्ट्रासेप्टिव पिल है। इस पिल को CDRI central drug research institute Lucknow ने बनाया था। और याद करो ये जो थी, ये पहले वाली जो कॉन्ट्रासेप्टिव पिल थी जो डेली लेनी पड़ रही थी लगातार 21 डेज तक, उसके कंपैरिजन में ज्यादा इफेक्टिव थी, इसका साइड इफेक्ट भी कम था। और हमने बोला इसकी खास बात क्या थी कि ये वंस ए वीक पिल थी, मतलब फीमेल को ये वीक में एक बार लेनी होती थी, एक बार टैबलेट ली और पूरा वीक फ्री, मतलब वो डेली डेली वाला झंझट क्या हो गया, खत्म। अब ये सवाल NEET में पूछा जा चुका है कि ये पिल क्या काम करती है। बेटा इन पिल में ओरमेलोजेफिन हाइड्रोक्लोराइड या सेंटक्रोमन नाम का केमिकल मिलता है जो कि यूट्रस की एंडोमेट्रियम की सेल पे प्रेजेंट एस्ट्रोजन के रिसेप्टर को क्या कर देता है, ब्लॉक। और याद करो यूट्रस की एंडोमेट्रियम पे जब एस्ट्रोजन हार्मोन जाके जुड़ रहा था तभी तो प्रोलिफरेशन ऑफ एंडोमेट्रियम हो रहा था, एंडोमेट्रियम की थिकनेस बढ़ रही थी। तो जब एस्ट्रोजन के रिसेप्टर ही ब्लॉक कर दिए तो यूट्रस की एंडोमेट्रियम की थिकनेस नहीं बढ़ेगी, और जब यूट्रस की एंडोमेट्रियम की थिकनेस नहीं बढ़ेगी तो वहां पे इंप्लांटेशन पॉसिबल नहीं है। तो याद रखना जो नॉर्मल पिल थी वो काम तो बहुत सारे कर रही थी, लेकिन उसका मेन काम था ओव्यूलेशन को रोकना। लेकिन इस सहेली का मेन काम क्या है, यूट्रस की एंडोमेट्रियम की थिकनेस को बढ़ने नहीं देना, ताकि इंप्लांटेशन ना हो पाए, ताकि इंप्लांटेशन ना हो पाए, ताकि इंप्लांटेशन ना हो पाए। तो इसका मेन काम क्या था, इंप्लांटेशन को रोकना। नेक्स्ट, सहेली के बाद हम बात करते हैं इमरजेंसी कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड या मॉर्निंग आफ्टर मेथड। हमने बोला ये इमरजेंसी कॉन्ट्रासेप्टिव पिल जो होती है, ये वो पिल थी, वो पिल थी इमरजेंसी पिल, वो पिल थी जिनमें हार्मोन की कंसंट्रेशन बहुत बहुत ज्यादा होती है। ये कब लेनी होती है? नाम ये इमरजेंसी पिल, इमरजेंसी सिचुएशन में। इमरजेंसी सिचुएशन क्या थी? अरे इमरजेंसी सिचुएशन ये थी कि अगर किसी कपल ने अनप्रोटेक्टेड सेक्सुअल इंटरकोर्स कर लिया, मेरी बात क्लियर है, या किसी फीमेल के साथ रेप हुआ, तो इस केस में ये डर सताता है कि कहीं कंसीव ना कर जाए, तो उन्हें उस सेक्सुअल इंटरकोर्स के, उस सेक्सुअल इंटरकोर्स के 72 आवर्स के अंदर, यस 72 आवर्स के अंदर ही मेडिसिन लेनी होगी, हार्मोनल पिल लेनी होगी, जिसमें हार्मोन की कंसंट्रेशन बहुत बहुत ज्यादा है, और ये हार्मोन की कंसंट्रेशन बहुत बहुत ज्यादा है, तो ये क्या काम करेगी? हमने बोला ये प्रेगनेंसी को अवॉइड करेगी, इन्हें ही बोलते हैं इमरजेंसी पिल। अब बच्चे इमरजेंसी कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड में इमरजेंसी पिल भी ले सकते हैं, जिन्हें आई पिल या अनवांटेड 72 के नाम से मार्केट में मिलती है। साथ ही साथ चाहे तो इंट्रायूट्राइन डिवाइस जो थे, इंट्रायूट्राइन डिवाइस जो थे उनको भी यूज कर सकते हैं। तो जब भी बोले इमरजेंसी कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड्स में, हम कहेंगे इमरजेंसी कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड में इमरजेंसी पिल भी ले सकते हैं, लाइक आई पिल, या मैं कह दूं अनवांटेड 72, और इंट्रायूट्राइन डिवाइसेस को भी as a emergency pill use किया जा सकता है। लेकिन करना कब पड़ेगा? हमने बोला 72 आवर्स के अंदर, जो सेक्सुअल इंटरकोर्स हुआ उसके 72 आवर्स के अंदर यूज करना पड़ेगा। यस, तभी प्रेगनेंसी के खतरे को अवॉइड किया जा सकता है। नेक्स्ट, अगला था सर, ये तो आपने बताया ओरल मेथड या ओरल पिल के बारे में, अब बताओ इंजेक्शंस के बारे में क्या था। अरे ओरल पिल में तो हमने क्या ली, हार्मोन की गोलियां ली। अगर हम क्या काम करें, अकेले प्रोजेस्ट्रोन या estrogen progesterone, synthetic estrogen progesterone का इंजेक्शन ले अंडर the skin, जैसे नॉर्मल दवाई का इंजेक्शन लगवा के आते हैं, तो उसे बोलते हैं इंजेक्शन मेथड। क्या बोलते हैं? Injection method. या अपने पास आता है तीसरा इंप्लांट। इंप्लांट में क्या होता है, डॉक्टर जो थे वो स्किन के नीचे एक छोटा सा डिवाइस लगा देते हैं और उस डिवाइस में सिंथेटिक हार्मोन भरे रहते हैं। सिंथेटिक क्या भरे होते हैं? हार्मोन भरे रहते हैं। जैसे ये डायग्राम में आपको दे रखा, ये जो मेरे पास आपको डायग्राम दे रखा, ये एग्जैक्टली में एक इंप्लांट है, that is नॉरप्लांट, और इसमें देखो सिक्स कैप्सूल दिए गए हैं और इन कैप्सूल में सिंथेटिक प्रोजेस्ट्रोन भरा है, जिसे प्रो, बोला प्रोजेस्टिन हार्मोन, वो इन कैप्सूल्स में प्रेजेंट है। सवाल था सर अब बताओ ओरल पिल जो ले रहे थे उनको अगर इंजेक्शन देंगे, इंप्लांट देंगे तो इसका क्या फायदा? बेटा उसका फायदा यह है कि इनका इफेक्टिव पीरियड जो है वो बहुत बहुत ज्यादा है, इनका इफेक्टिव पीरियड है वो बहुत बहुत ज्यादा है। एक बार इंजेक्शन लिया तो वो उससे ब्लड में हार्मोन का लेवल काफी लंबे टाइम तक बना रहेगा, डेली डेली पिल लेने का झंझट नहीं है। या एक बार महिला ने इंप्लांट लगा लिया तो वो तीन से छह महीने तक एकदम फ्री है, तीन से छह महीने तक ब्लड में हार्मोन का लेवल बना रहेगा। तो जब भी बोले इंप्लांट वगैरह का और इंजेक्शन का क्या फायदा है, हमने बोला इनका काम करने का तरीका तो पिल के जैसा ही है, लेकिन इनका इफेक्टिव पीरियड जो है वो पिल्स की तुलना में बहुत बहुत बड़ा है, कई महीनों तक ये काम करते हैं। नेक्स्ट, अगला था इंट्रायूट्राइन डिवाइसेस। थोड़ी देर पहले हमने यूज किया था इंट्रायूट्राइन डिवाइसेस। बेटा इंट्रायूट्राइन डिवाइसेस वो डिवाइसेस थे जिनको यूट्रस के अंदर लगाया जाता है और इन डिवाइसेस को यूजर खुद नहीं लगा सकता। तो इसके लिए एक, एक मेडिकल प्रैक्टिशनर की जरूरत होती है, एक मेडिकल एक्सपर्टीज की जरूरत होती है। मैंने बोला एक डॉक्टर या किसी एक्सपर्टीज में, जो मेडिकल स्टाफ था उसकी हेल्प से लगवाया जाता है। किसमें? यूट्रस में, फीमेल के यूट्रस में। अब ये तीन टाइप के हैं। पहला है non medicated IUD. Non medicated IUD वो थे जिसमें किसी भी प्रकार की कोई हार्मोन यूज नहीं किया जाता, और इसका सबसे फेमस एग्जांपल है वो मेरे पास है लेपिस लूप। लेपिस लूप, इसमें ना तो कोई मेडिसिन यूज की गई और ना ही कोई हार्मोन यूज किया जाता है। इसका सबसे फेमस एग्जांपल है लेपिस लूप। ये क्या काम करता है? जो ही लेपिस लूप को फीमेल के यूट्रस में लगा दिया जाता है तो ये एग्जैक्टली में क्या काम करता है, वहां की फेगोसाइटिक सेल्स जो थी उनको बहुत ज्यादा एक्टिवेट कर देता है, या फेगोसाइटिक सेल्स जो थी वो बहुत ज्यादा एक्टिवेट हो जाती है, और जब फेगोसाइटिक सेल बहुत ज्यादा एक्टिवेट होगी तो वो स्पर्म्स को खाने लगेगी। मतलब नॉन मेडिकेटेड आईयूडी जो थी वो क्या काम करवाती है? स्पर्म का फेगोसाइटोसिस करवाती है। फेगोसाइटोसिस करवाती कहां? यूट्रस में। और जब यूट्रस में स्पर्म को खा के नष्ट कर दिया जाएगा तो ओवा के साथ फर्टिलाइजेशन होने के चांस क्या हो गए? बहुत बहुत कम, बहुत बहुत कम। नेक्स्ट, अगला है कॉपर रिलीजिंग आईयूडी। बेटा कॉपर रिलीजिंग आईयूडी जो थे, ये इसको अपन ने बात किया, ये मेरे पास एनसीईआरटी डायग्राम दिया, ये एग्जैक्टली में कॉपर टी है, that is ये क्या है? कॉपर टी, जो कि एक कॉपर रिलीजिंग इंट्रायूटेराइन डिवाइस है। इनके एग्जांपल कॉपर टी मान लो, कॉपर सेवन मान लो, मल्टीलोड थ्री सेवेंटी मान लो, अलग अलग नाम से मार्केट में मिलते हैं। एग्जैक्टली में ये वो इंट्रायूट्राइन डिवाइस थे जिनसे कॉपर आयन्स रिलीज होते हैं। क्या रिलीज होते हैं? कॉपर आयन से रिलीज होते हैं। और ये कॉपर आयन क्या काम करते हैं? ये स्पर्म जो था उस स्पर्म की मोटिलिटी को भी घटाते हैं और स्पर्म की फर्टिलाइजेशन कैपेसिटी जो थी उसको भी घटाते हैं। तो क्या काम करते हैं? हमने बोला कॉपर आयन रिलीज कर होते हैं जो कि स्पर्म की मोटिलिटी एंड फर्टिलाइजेशन कैपेसिटी को क्या करते हैं? कम करते हैं। मतलब जब भी बोले कॉपर रिलीजिंग आईयूडी क्या काम करती है, ये मेनली फर्टिलाइजेशन को रोकने का काम करती है, रोकने का काम करती है। नेक्स्ट तीसरी मेरे पास है, वो मेरे पास है हार्मोन रिलीजिंग आईयूडी। आपको बता दूं मेरे दोस्त, इन तीनों आईयूडीज में यही मेरे पास बेस्ट आईयूडी है। जब भी बोले बेस्ट आईयूडी कौन सी, हमने बोला हार्मोन रिलीजिंग। ये वो थी जो कि हार्मोन रिलीज करती है, और ये हार्मोन रिलीज करके क्या काम करती है? हमने बोला ये हार्मोन रिलीज करती है ताकि यूट्रस को इंप्लांटेशन के लिए क्या बना दिया जाए, अनसूटेबल बना दिया जाए, एंड सर्विक्स वाला जो पार्ट था उसको स्पर्म के लिए अनफेवरेबल बना दिया जाए। तो जब भी बोले कि बताओ इंट्रायूट्राइन डिवाइस जो कि हार्मोन रिलीज करता है वो क्या काम करता है, हमने बोला यूट्रस के सर्विक्स को स्पर्म के लिए अनफेवरेबल बनाता है, प्लस ये क्या काम करता है, ये यूट्रस को इंप्लांटेशन के लिए भी क्या करता है, अनसूटेबल बनाने का काम करता है। और मार्केट में ये जो मेरे पास हार्मोन रिलीजिंग आईयूडी है ये कई सारे नाम से मिलती है, लाइक एलएनजी ट्वेंटी, प्रोजेस्टाजर्ट, अलग अलग नाम से मार्केट में मिलती है। यही बेस्ट आईयूडीज है, इंट्रायूट्राइन डिवाइसेज है। बोलो भैया ठीक है। नेक्स्ट अगला मेरे पास है सर्जिकल मेथड या स्टेरिलाइजेशन मेथड। बेटा ये सर्जिकल मेथड या स्टेरिलाइजेशन मेथड की सलाह उस कपल को दी जाती है जिनको अब कभी भी और आगे बच्चे पैदा नहीं करने। वो कहते हैं कि भैया हमें जितने बच्चे पैदा करने थे कर लिए, अब हमें और बच्चे नहीं चाहिए। उन कपल को ये सलाह दी जाती है। सवाल था सर ऐसा क्यों? बेटा ऐसा इसलिए कि अगर किसी भी कपल ने ये सर्जिकल मेथड अपना लिया, स्टेरिलाइजेशन मेथड अपना लिया, तो फिर इसकी रिवर्सिबिलिटी के चांसेस बहुत बहुत कम है, नेग्लिजिबल है, मतलब दोबारा से सही नहीं किया जा सकता। बोला इसमें होता क्या है? इसमें होता यह है कि मेल में तो, मेल में तो जो वीडी थी, that is vas deferens थी, उस वास डिफरेंस को बीच से काट दिया जाता है। जब वास डिफरेंस बीच से कट गई तो टेस्टिस में स्पर्म तो बनेंगे, लेकिन वो स्पर्म जो थे वो सीमन के द्वारा बाहर नहीं निकल सकते, सीमन के द्वारा बाहर नहीं निकल सकते। सीमन तो आएगा, सीमन तो आएगा, मेल सेक्सुअल इंटरकोर्स करेगा तो सीमन तो निकलेगा, लेकिन सीमन में स्पर्म नहीं होंगे।
इस प्रोसेस को अपन बोलते हैं वैसेक्टोमी। क्या बोलते हैं? वैसेक्टोमी। तो मेल में स्टेरिलाइजेशन मेथड जिसमें वीडी को वास डिफरेंस को काट के बांध दिया जाता है, उसे क्या बोलते हैं? वैसेक्टोमी। इसी तरह फीमेल में फैलोपियन ट्यूब को काटा और काट के बांध दिया, मतलब ओवरी में एग बना, एग बनके और वो यहां तक कटे हुए भाग तक भी आया, इधर से स्पर्म भी गए, लेकिन क्या हुआ? हमने बोला फैलोपियन ट्यूब, दोनों फैलोपियन ट्यूब को काट दिया तो स्पर्म एंड ओवा आपस में मिल नहीं पाए, और जब स्पर्म एंड ओवा आपस में मिल नहीं पाएंगे तो फर्टिलाइजेशन नहीं होगा। और फीमेल में जो ये फर्टिलाइजेशन का मेथड है इसे बोलते हैं ट्यूबेक्टोमी। क्या बोलते हैं? ट्यूबेक्टोमी। तो सवाल पूछेगा ये सर्जिकल मेथड जो था, स्टेरिलाइजेशन मेथड था, ये क्या काम करता है? हमने बोला ये प्रेगनेंसी को रोकता है। कैसे भैया? गैमिट का ट्रांसपोर्ट का जो रास्ता था मेल एंड फीमेल में देख लीजिए, तो गैमिट के ट्रांसपोर्ट के रास्ते को क्या कर दिया? ब्लॉक कर दिया। तो सर्जिकल मेथड के द्वारा गैमिट ट्रांसपोर्ट को क्या कर दिया? ब्लॉक कर दिया। और जब गैमिट ही नहीं मिल पाएंगे तो फर्टिलाइजेशन नहीं होगा। यही मेरे पास था सर्जिकल मेथड, यही मेरे पास था सर्जिकल मेथड। नेक्स्ट आगे अपन थोड़ा सा बढ़ते हैं। सवाल था sir MTP, that is medical termination of pregnancy. बेटा ये मेडिकल टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी है, ये एक नॉन सर्जिकल मेथड है। कैसा मेथड है मेरे दोस्त? हमने बोला ये मेरे पास है नॉन सर्जिकल मेथड, ये मेरे पास नॉन सर्जिकल मेथड है। इसमें मेडिसिन देके फीमेल में अबॉर्शन को इंड्यूस किया जाता है, मतलब फीमेल अपनी मर्जी से अबॉर्शन कराती है, समय से पहले, डिलीवरी से पहले क्या कराती है? अबॉर्शन कराती है, या मैं कहूं प्रीमेच्योर डिलीवरी करवाती है। तो हमने बोला ये मेरे पास है इंड्यूस्ड अबॉर्शन, ये मेरे पास इंड्यूस्ड अबॉर्शन है। पूछेगा सर ठीक है, एमटीपी एक इंड्यूस्ड एबॉर्शन है, बोला ठीक है, लेकिन आप बताओ पूरी दुनिया में एक साल में कितनी एमटीपी होती है? हमने बोला पूरी दुनिया में देखोगे तो एक साल में लगभग 45 से 50 मिलियन एमटीपी होती है, 45 से 50 मिलियन एमटीपी होती है, मतलब साढ़े चार से पांच करोड़ एमटीपी जो थी वो हर साल दुनिया में होती है। सवाल था गुरुजी इतनी ज्यादा? हाँ। अब दिल दहला देने वाली बात तो यह है मेरे दोस्त कि पूरी दुनिया में एक साल में जो टोटल प्रेगनेंसी है, पूरी दुनिया में एक साल में जो टोटल प्रेगनेंसी है, ये उसका लगभग 20% पार्ट है। मतलब पूरी दुनिया की, की लगभग 20% महिलाएं हर साल अबॉर्शन कराती है। किसके द्वारा? एमटीपी के द्वारा। तो मैंने बोला ये मेरे पास है क्या, about one by five part of total pregnancies in the world world per year. पूरी दुनिया में, पूरी दुनिया में जो टोटल प्रेगनेंसीज है उसका वन बाई फाइव पार्ट है, बीस परसेंट पार्ट है, वन बाई फाइव पार्ट है, मतलब लगभग बीस परसेंट पार्ट है। यस, सवाल था सर इंडियन गवर्नमेंट ने भी तो एमटीपी को लीगलाइज किया। हाँ भैया, इंडियन गवर्नमेंट ने भी एमटीपी को लीगलाइज किया। कब किया? 1971 में किया, लेकिन कुछ स्ट्रिक्ट टर्म एंड कंडीशन के साथ, कुछ स्ट्रिक्ट टर्म एंड कंडीशन के साथ। बोला वो टर्म एंड कंडीशन क्या थी? वो टर्म एंड कंडीशन ये थी कि भैया अगर कोई महिला, कोई महिला अपने पास, कोई महिला अगर मेडिकल टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी चाहती है, अबॉर्शन करवाना चाहती है, तो उसके लिए कुछ नियम बनाए ताकि लोग उसका मिसयूज ना कर सके, ना कर सके। यस, बड़ी स्ट्रिक्ट टर्म एंड कंडीशन के साथ अप्लाई की गई। अब भैया हमने बोला कि गवर्नमेंट ने वो बना दी, कब? 1971 में, लेकिन, लेकिन 2017 में, 2017 में इस एमटीपी में कुछ सुधार किया गया और बोला गया, क्या बोला गया कि भैया एमटीपी जो है वो करवाओगे तो उसके लिए याद रखना है कि एमटीपी करवाने की कुछ शर्त है कि अगर किसी महिला को प्रेगनेंसी कंटिन्यू रखने में कोई दिक्कत है, उसकी जान को खतरा है, तो वो एमटीपी करवा सकती है। या फिर महिला के पेट में जो बच्चा है वो एबनॉर्मल बच्चा है तो महिला एमटीपी करवा सकती है। या किसी महिला जो थी जो कि प्रेगनेंसी चाहती नहीं, प्रेगनेंसी नहीं चाहती, वो उसकी अनवांटेड प्रेगनेंसी है, या किसी रेप वगैरह की वजह से वो कंसीव कर गई, तो वो एमटीपी करवा सकती है। लेकिन एमटीपी करवा कब सकती है? प्रेगनेंसी के शुरू के तीन महीने में एमटीपी बहुत ज्यादा सेफ है। That is first week of pregnancy में एमटीपी क्या है? बहुत बहुत सेफ है। दैट इज फर्स्ट ट्राइमेस्टर में एमटीपी बहुत सेफ है, लेकिन सेकंड ट्राइमेस्टर या उसके बाद ये बहुत ज्यादा रिस्कियर है, इसमें महिला की जान जा सकती है, जान जा सकती है। तो बोला भैया कैसे? बोला कि करवाना है तो सबसे सेफ कब था? फर्स्ट ट्राइमेस्टर। सेकंड ट्राइमेस्टर में तो बहुत खतरनाक है, जान का खतरा बना रहेगा, और अगर फर्स्ट ट्राइमेस्टर में भी करवानी है तो उसके लिए तुम्हें एक डॉक्टर की सलाह लेनी पड़ेगी। जब एक डॉक्टर लिख के दे देगा तब ही ये पॉसिबल होगा, अदरवाइज नहीं होगा। हाँ कि ना? और अगर सेकंड ट्राइमेस्टर में कोई महिला अबॉर्शन करवाना चाहती है, एमटीपी करवाना चाहती है, तो उसके लिए दो डॉक्टर की सलाह चाहिए। जब दो डॉक्टर ये कह देंगे कि भैया यस, इस महिला के लिए एमटीपी करवाना बेहद जरूरी है, तभी वो पॉसिबल है, अदरवाइज पॉसिबल नहीं है। तो इस बात को याद रखना बहुत बहुत इंपॉर्टेंट बात है।
नेक्स्ट, अब सवाल था इनफर्टिलिटी। सवाल था सर इनफर्टिलिटी क्या है? बेटा ये इनफर्टिलिटी वाला केस ऐसा था कि एक कपल है, अगर एक कपल दो साल तक लगातार अनप्रोटेक्टेड सेक्सुअल इंटरकोर्स करता है, कोइटस करता है और उसके बाद भी फीमेल कंसीव नहीं होती है, तो हम ये कहेंगे कि ये एक इनफर्टिलिटी का केस है, ये एक इनफर्टिलिटी का केस है। अब ये इनफर्टिलिटी जो है इसकी बहुत सारी वजह हो सकती है। हो सकता है कि कोई कॉन्जेनाइटल वजह हो, कोई साइकोलॉजिकल, कोई साइकोलॉजिकल इसकी वजह हो, अरे हाँ कि ना, कोई फिजिक, फिजिकल कोई प्रॉब्लम हो, हो सकता है किसी पर्सन ने ड्रग्स वगैरह ली हो, उसकी वजह से कोई दिक्कत आ गई हो, इसकी बहुत सारी दिक्कत है, हाँ कि ना। अब चाहे दिक्कत कोई भी रहे, वजह कोई भी रहे, अगर मेल और फीमेल दो साल तक अनप्रोटेक्टेड सेक्सुअल इंटरकोर्स करने के बाद भी अगर बच्चा पैदा नहीं कर पा रहा है तो भैया इस केस को अपन बोलेंगे इनफर्टिलिटी, इनफर्टिलिटी। अब पहले तो ये बहुत बड़ी समस्या थी, लेकिन आजकल मेडिकल साइंस ने बहुत ज्यादा तरक्की कर ली है। तो अब क्या हुआ कि ऐसे कपल, ऐसे कपल जो नॉर्मली बच्चा पैदा नहीं कर पा रहे थे, उसके लिए बहुत सारी टेक्निक्स आ गई, बहुत सारी टेक्निक्स आ गई। उनको अपन बोलते हैं A R T, that is assisted reproductive technology. Assisted reproductive technology, A R T, full form याद रखनी है, असिस्टेड रिप्रोडक्टिव टेक्नोलॉजी। सवाल था सर कौन कौन सी थी, क्या थी, बड़े ध्यान से देखना। इनमें सबसे पहला मेरे पास आता है टेस्ट ट्यूब बेबी प्रोग्राम। बच्चे इस टेस्ट ट्यूब बेबी प्रोग्राम में जो फर्टिलाइजेशन करवाया जाता है वो फीमेल की बॉडी के बाहर टेस्ट ट्यूब में करवाया जाता है। मतलब किसी मेल से या हस्बैंड से हमने क्या लिया, स्पर्म लिया। किसी मेल से या हस्बैंड के शरीर से हमने क्या लिया, स्पर्म लिया। फीमेल जो थी या फीमेल जो थी वाइफ थी या किसी डोनर से हमने ओवा लिया, इन दोनों को हमने इस टेस्ट ट्यूब में डाल दिया। अब फर्टिलाइजेशन हुआ कहां पे, टेस्ट ट्यूब में। जाइगोट कहां पे बना, टेस्ट ट्यूब में। टेस्ट ट्यूब में जाइगोट बना और इस जाइगोट की हुई बेटा ग्रोथ। इसमें लगातार क्या हुआ, डिवीजन। डिवीजन से क्या बना, एम्ब्रियो। जब ये एम्ब्रियो बन गया और ये एम्ब्रियो कहां तक पहुंच गया, up to eight cell stage. कहां पहुंच गया, up to eight cell stage. जब एट सेल स्टेज तक के एम्ब्रियो को हम फीमेल के शरीर में डालेंगे तो वो कहां ट्रांसफर करते हैं, फैलोपियन ट्यूब में। तो हमने बोला जब एट सेल स्टेज और एट ब्लास्टोमियर्स तक के एम्ब्रियो को ट्रांसफर किया जाएगा तो कहां किया जाएगा, हमने बोला फीमेल की फैलोपियन ट्यूब में किया जाएगा। तो इसे हम बोलते हैं, इसे हम बोलते हैं कॉल्ड एज जिफ्ट। इसे बोलते हैं अपन ZIFT, that is zygote intrafallopian Transfer, zygote intrafallopian transfer, zygote intrafallopian transfer. तो जब भी बोले जिफ्ट का मतलब क्या है तो आप कहोगे अप टू एट सेल के एम्ब्रियो को फैलोपियन ट्यूब में ट्रांसफर करना, उसे बोलते हैं zygote intrafallopian transfer, that is ZIFT. अब सवाल था अगर सर एट सेल से ज्यादा हो जाए तो, एट सेल से ज्यादा हो जाए तो, तो more than one cell, more than eight cell stage में एम्ब्रियो को ट्रांसफर किया जाता है, वो कहां किया जाता है? यूट्रस में। तो इसे क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं I U T, that is intra uterine transfer. इसको बोलते हैं इंट्रा यूट्राइन ट्रांसफर। तो आईयूटी का मतलब क्या था? Intra uterine transfer. तो मोर देन एट ब्लास्टोमियर्स और सेल स्टेज में एम्ब्रियो को कहां ट्रांसफर किया जाता है? यूट्रस में, उसे बोलते हैं आईयूटी। और up to eight cell stage तक एम्ब्रियो को कहां ट्रांसफर किया जाता है? फैलोपियन ट्यूब में, जिसे बोलते हैं ZIFT, that is zygote intra fallopian transfer. Yes, next, अगली देखना बच्चे, अगली टेक्निक की है मेरे पास आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन। सवाल था सर आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन में क्या कर, करते हैं? बेटा मान लीजिए आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन में जब भी बात करके चले तो प्रॉब्लम किसके साथ होती है? हस्बैंड के साथ होती है, मेल के साथ होती है। इस मेल के साथ दिक्कत है कि ये इंसेमिनेशन नहीं कर सकता, मतलब फीमेल के रिप्रोडक्टिव ट्रैक में स्पर्म को ट्रांसफर नहीं कर सकता, स्पर्म नहीं भेज सकता। बोला क्यों नहीं भेज सकता? भैया उसकी दो वजह हो सकती है, या तो इस इंसान के शरीर में स्पर्म ही बहुत कम बन रहे हैं या नहीं बन रहे, तो पहला तो है कि लो स्पर्म काउंट वजह हो सकता है कि भैया स्पर्म होंगे ही नहीं तो ट्रांसफर कहां से करेगा। या दूसरी बात, स्पर्म सही बन रहे हैं लेकिन पीनिस का इरेक्शन नहीं हो रहा। अरे जब पीनिस का इरेक्शन नहीं होगा तो बेचारा सेक्सुअल इंटरकोर्स कर नहीं पाएगा, कर नहीं पाएगा तो स्पर्म को ट्रांसफर नहीं कर सकता, इंसेमिनेशन नहीं कर सकता। तो अब इस केस में जब मेल के साथ दिक्कत है कि वो इंसेमिनेशन नहीं कर सकता तो उसका तरीका क्या ढूंढा? तरीका क्या ढूंढा? तरीका ये ढूंढा कि भैया अगर मेल के शरीर में, अगर मेल के शरीर में स्पर्म नॉर्मल बन रहे हैं और पेनिस का इरेक्शन नहीं हो रहा, तो हम इसके शरीर से स्पर्म को बाहर निकाल लेंगे। इसके शरीर से क्या ले लेंगे? स्पर्म ले लेंगे, हाँ कि ना। और दूसरी दिक्कत अगर हो कि पेनिस का इरेक्शन हो रहा है लेकिन इसके शरीर में स्पर्म नहीं बन रहे, तो हम क्या काम करेंगे? तो हम क्या काम करेंगे? हो सकता है हम सीमन बैंक जो था वहां से सीमन ले ले, स्पर्म ले ले। तो या तो हम चाहे तो इसका भी स्पर्म काम में ले सकते हैं या सीमन बैंक से भी सीमन ले सकते हैं। हमने उसको कलेक्ट किया और आर्टिफिशियली और आर्टिफिशियली उसको फीमेल के रिप्रोडक्टिव ट्रैक में, फीमेल के रिप्रोडक्टिव ट्रैक में, फीमेल की वेजाइना में और यूट्रस में ट्रांसफर कर दिया। तो याद रखना, जब मशीन के द्वारा आर्टिफिशियली सीमन को, स्पर्म को फीमेल के रिप्रोडक्टिव ट्रैक में, वजाइना में या यूट्रस में ट्रांसफर किया जाता है तो इसे ही बोलते हैं artificial insemination, artificial insemination, artificial insemination. अब फीमेल के शरीर में स्पर्म पहुंच चुके हैं, फीमेल में तो कोई दिक्कत ही नहीं, फीमेल में ओवा भी बन रहा था, हाँ कि ना, तो फीमेल में ओवा आएगा, स्पर्म ओवा से फ्यूज होगा, तो फर्टिलाइजेशन कहां हो जाएगा? फीमेल के शरीर में। एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट भी कहां हो जाएगा? फीमेल के शरीर में। अब फीमेल के शरीर में फर्टिलाइजेशन भी होगा, एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट भी होगा, उस एम्ब्रियो की ग्रोथ भी नॉर्मल होगी और गेस्टेशन पीरियड पूरा करने के बाद फीमेल एक नॉर्मल बच्चे को आसानी से जन्म दे देगी। अब सवाल था, गुरुजी एक छोटी सी बात बताओ। हमने कहा जी पूछो। सर हमने बोला सीमन को स्पर्म को ट्रांसफर कर रहे हैं फीमेल के रिप्रोडक्टिव ट्रैक में, वो वजाइना में भी किया जा सकता है और डीपली फर्टिलाइजेशन के चांस बढ़ाने के लिए यूट्रस में भी किया जाता है। हमने कहा हाँ, अगर स्पर्म का ट्रांसफर यूट्रस में करेंगे तो उसे क्या बोलते हैं? उसे बोलते हैं आई यू आई, जिसको बोलते हैं intra uterine insemination, intra uterine insemination. तो जब भी बोले आईयूआई इंट्रा यूट्राइन इंसेमिनेशन क्या होता है, तो हमने बोला transfer of sperms into the uterus of female, उसी को बोलते हैं IUI, IUI. Yes, next, अगला मेरे पास है, अगला है आईसीएसआई, इंट्रा साइटोप्लाज्मिक स्पर्म इंजेक्शन। अब बड़े ध्यान से देखना, इंट्रा साइटोप्लाज्मिक स्पर्म इंजेक्शन, इसमें क्या हुआ? हमने बोला ये भी इन विट्रो फर्टिलाइजेशन का एक तरीका है, मतलब इसमें भी फर्टिलाइजेशन होगा, वो फीमेल के शरीर के बाहर होगा। यहां पे क्या हुआ, ये फीमेल थी, हमने इसके शरीर से ओवा कलेक्ट किया, चले भैया। यहां पे ये मेल था, इसके शरीर से स्पर्म कलेक्ट किया, चले भैया। अब हमने क्या काम किया, इन स्पर्म को इस सिरिंज में भर लिया, जैसे डॉक्टर के पास इंजेक्शन में दवाई भर लेते हो ना, ऐसे इस स्पर्म को इस सिरिंज में भर लिया और इस सिरिंज की माइक्रो नीडल जो थी, उस माइक्रो नीडल को हम लेके गए कहां तक, एग के साइटोप्लाज्म तक। लेके जाने के लिए सबसे पहले जोना पेल्यूसिडा वाली लेयर थी, उसको पेनिट्रेट किया, उसके बाद एग की सेल मेम्ब्रेन को पेनिट्रेट किया और ये नीडल कहां पहुंच गया, इस एग के साइटोप्लाज्म में पहुंच गया। फिर हमने इस सिरिंज को ऐसे दबाया तो इसका जो स्पर्म जो था, वो स्पर्म जो था, वो स्पर्म यहां से जाके कहां पहुंच गया, हमने बोला यहां पे पहुंच गया।
तो हुआ यही, क्या हुआ, इंट्रासाइटोप्लाज्मिक स्पर्म इंजेक्शन में हम स्पर्म को डायरेक्टली इंजेक्ट कर देते into the cytoplasm of egg by the help of micro needle. अब क्या हो गया, हमने बोला स्पर्म एग के अंदर चला गया, मतलब फर्टिलाइजेशन हो जाएगा, और फिर उस फर्टिलाइज्ड एग जो था उसको ट्रांसफर कर देंगे कहां, फीमेल की बॉडी में, फीमेल की बॉडी में। अगर अप टू 8 सेल स्टेज करेंगे तो फैलोपियन ट्यूब में करेंगे, जिसे बोल देंगे जिफ्ट। अगर मोर देन 8 सेल स्टेज करेंगे तो उसे यूट्रस में करेंगे, जिसे बोलेंगे इंट्रा यूट्राइन ट्रांसफर। यस, ये मेरे पास था इंट्रा साइटोप्लाज्मिक स्पर्म इंजेक्शन। यस, जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है, इंजेक्शन के द्वारा स्पर्म को एग के साइटोप्लाज्म में ट्रांसफर कर दिया। नेक्स्ट, अगला मेरे पास है गिफ्ट। हाँ जी, गिफ्ट, यस, ये देखिए गिफ्ट। भाई साहब ये गिफ्ट का क्या मतलब है? इस गिफ्ट की कहानी सुनने के बाद लोग गिफ्ट मांगना बंद कर देंगे। सुनो, यहां पे गिफ्ट वाले केस में प्रॉब्लम होती है, वो इस महिला के साथ होती है जो मैंने येलो कलर से बनाई। इस महिला के साथ प्रॉब्लम है कि इसके ओवरी में ओवा का प्रोडक्शन नहीं हो रहा, ओवा का प्रोडक्शन नहीं हो रहा, बस ओवा का प्रोडक्शन नहीं हो रहा, बाकी इसके शरीर में फर्टिलाइजेशन भी हो सकता है, एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट भी हो सकता है, बाकी सब हो सकता है, बस ओवरी से ओवा का प्रोडक्शन नहीं हो रहा। तो ये क्या कहेगी, ये किसी दूसरी हेल्दी फीमेल से कहेगी क्या कि तेरे में ओवा बन रहा है, ये कहेगी हाँ बिल्कुल बन रहा है, तो तू अपना ओवा मुझे दे दे, अपना ओवा मुझे दे दे, that is अपना गैमिट जो था, जो ओवा था वो मुझे गिफ्ट कर दे। क्या कर दे, गिफ्ट कर दे। कहानी सुनना। तो हुआ क्या कि हमने इस प्रॉब्लम, इस महिला की प्रॉब्लम का सॉल्यूशन क्या निकाला कि किसी दूसरी हेल्दी फीमेल जो थी, ये जो गुलाबो है ये हेल्दी है, ये जो येलो वाली है ये अनहेल्दी है, तो इस गुलाबो के शरीर से हमने क्या कलेक्ट किया, ओवा कलेक्ट किया, और उस ओवा को कहां ट्रांसफर कर दिया, इस फीमेल की फैलोपियन ट्यूब में ट्रांसफर कर दिया, फैलोपियन ट्यूब में ट्रांसफर कर दिया। अब जब ओवा ट्रांसफर कर दिया फैलोपियन ट्यूब में, तो ये अपने हस्बैंड के साथ सेक्सुअल इंटरकोर्स करेगी। स्पर्म जो थे वो कहां पहुंचेंगे, वो एम्पुला भाग में पहुंचेंगे, और ये ओवा और स्पर्म क्या हो जाएंगे, फ्यूज हो जाएंगे। मतलब इस फीमेल ने यहां से क्या लिया, केवल गैमिट लिया, that is ओवा लिया, कहां गया, फैलोपियन ट्यूब में गया। तो गिफ्ट की फुल फॉर्म हुई गैमिट इंट्रा फैलोपियन ट्रांसफर, कि गैमिट को फैलोपियन ट्यूब के अंदर क्या किया, ट्रांसफर किया, ट्रांसफर किया, इसीलिए इसको बोल दिया गिफ्ट। क्या बोल दिया, गिफ्ट। तो गैमिट गया फैलोपियन ट्यूब के अंदर गया, फर्टिलाइजेशन कहां हुआ, इस फीमेल के शरीर के अंदर हुआ। एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट भी किसके अंदर हुआ, इस फीमेल के अंदर हुआ। मतलब इसके साथ दिक्कत केवल थी ओवा का प्रोडक्शन नहीं हो रहा, बाकी फर्टिलाइजेशन के लिए सुटेबल एनवायरनमेंट भी प्रोवाइड कर सकती है, एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट भी हो सकता है, और ये नॉर्मल बच्चे को जन्म भी दे सकती है। यही कहानी थी किसकी, गिफ्ट की। यही कहानी थी किसकी, गिफ्ट की। चले भैया अपन आगे, चलो भाई अपन थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं।
अब हम बात करते हैं आपको STI, that is sexually transmitted infections के बारे में। ये सेक्सुअली ट्रांसमिटेड इंफेक्शन जो थे ये एग्जैक्टली में अनप्रोटेक्टेड सेक्सुअल इंटरकोर्स की वजह से होते हैं, अनप्रोटेक्टेड सेक्सुअल इंटरकोर्स की वजह से होते हैं, होते हैं, मतलब इसी की वजह से एक इंसान से दूसरे इंसान में जाते हैं। चले भैया बड़े ध्यान से देखना, पूछेगा सर आपने बोला ऐसी डिजीज जो एक इंसान से दूसरे इंसान में ट्रांसफर होती है थ्रू अनप्रोटेक्टेड सेक्सुअल इंटरकोर्स, कि बिना किसी बिना किसी प्रोटेक्शन के अगर सेक्सुअल इंटरकोर्स करते हैं, बिना कॉन्डोम्स वगैरह के यूज किए अगर कोई सेक्सुअल इंटरकोर्स करेगा तो एक इंसान से दूसरे इंसान में चली जाएगी। इसे बोलते हैं STI, that is sexually transmitted infection. इसे बोलते हैं वेनेरल डिजीज, इसे बोलते हैं reproductive tract infection, R T I, R T I, और इसे बोलते हैं STD, that is sexually transmitted disease. Yes, अब ये डिजीज सबसे ज्यादा किस एज ग्रुप में होती है बेटा? सबसे ज्यादा ये 15 से 24 साल की एज में होती है। सबसे ज्यादा होने का खतरा किस एज में? 15 से 24 साल की एज में होने का खतरा बहुत ज्यादा है। इनका कोई एग्जाम्पल? जी हां, लाइक एड्स हुआ, हिपेटाइटिस बी हुआ, जेनाइटल हार्पिस हुआ, गोनोरिया हुआ, सिफिलिस हुआ, जेनाइटल वॉर्ट्स हुआ, क्लेमाइडियासिस हुआ, ट्राइकोमोनियासिस हुआ, ये सारी की सारी सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज है। लेकिन खास बात क्या थी, इनमें अपने पास ये एड्स है, ये हार्प, ये हिपेटाइटिस बी है एंड ये हार्पिस है। ये ऐसी बीमारी है कि जो एक बार हो गई तो इन्हें कंप्लीटली ठीक नहीं किया जा सकता। मैंने बोला they are not completely curable, ये कंप्लीटली क्यूरेबल नहीं है, इन्हें कंप्लीटली ठीक नहीं किया जा सकता। जो मैंने ये व्हाइट कलर से लिखी है सारी की सारी वो डिजीज थी जो कि कंप्लीटली क्यूरेबल है। अगर आपने इन्हें जल्दी डायग्नोसिस कर लिया, अर्ली स्टेज में इनका पता कर लिया और ट्रीटमेंट शुरू कर दिया तो इन्हें बिल्कुल ठीक किया जा सकता है। They are completely curable disease if detected during early stage. But AIDS, hepatitis B and genital herpes, these are not completely curable disease. Yes, केवल और केवल इनके इफेक्ट को कम किया जा सकता है, इनहिबिट किया जा सकता है इन, ताकि इंफेक्शन धीरे धीरे फैले। इन्हें बिल्कुल भी ठीक नहीं किया जा सकता, 100% ठीक नहीं किया जा सकता। सवाल था सर अगर किसी को यह डिजीज हो गई तो उसके सिम्टम्स क्या है, अर्ली सिम्टम्स क्या है? बेटा अर्ली सिम्टम्स क्या है कि उस पर्सन के जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है उनमें इचिंग फील होगी, लिक्विड मटेरियल का डिस्चार्ज होगा, उसे पेन फील होगा, वहां पे स्वेलिंग फील होगी, कहां पे? जेनिटल रीजन में।
ये इसके अर्ली सिम्टम्स है। अगर इन अर्ली सिम्टम्स को अवॉइड कर दिया गया तो लेटर जो इनके सिम्टम्स आएंगे वो बहुत ही ज्यादा घातक होंगे, मतलब कॉम्प्लिकेशंस बहुत ज्यादा बढ़ेगी। जैसे फीमेल में अबॉर्शन होने के चांसेस बहुत ज्यादा हो जाएंगे, फीमेल में एक्टोपिक प्रेगनेंसी बहुत ज्यादा होगी। और याद करो एक्टोपिक प्रेगनेंसी का मतलब क्या था कि नॉर्मली इंप्लांटेशन कहां होता है? यूट्रस में। अगर यूट्रस के अलावा कहीं इंप्लांटेशन हो जाए तो उसे बोलते हैं एक्टोपिक प्रेगनेंसी। और ज्यादातर एक्टोपिक प्रेगनेंसी में इंप्लांटेशन होता है वो होता है फैलोपियन ट्यूब में। नेक्स्ट, हमने बोला इसकी वजह से फीमेल में रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट का कैंसर भी हो सकता है, पेल्विक रीजन में इंफ्लामेशन भी हो सकता है जिसे बोलते हैं PID, that is pelvic inflammatory disease भी हो सकती है। फीमेल में इनफर्टिलिटी भी आ सकती है, स्टिल बर्थ भी हो सकती है, मतलब फीमेल मरे हुए बच्चे को भी जन्म दे सकती है। तो ये सारे सारे कॉम्प्लिकेशंस है किसके? एसटीआई के, सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज के। अगर इन बीमारी को टाइम से नहीं देखा गया, टाइम से चेक नहीं कराया गया तो मुश्किलें बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी, परिणाम बहुत खतरनाक है। यस, तो दोस्तों यहीं पे जाके अपना ये पूरा का पूरा चैप्टर जो था वो होता है खत्म। हमने यहां पे एनसीईआरटी के एक एक कंसेप्ट को समझाने की कोशिश की है, कवर कर लिया है। अगर आपने पूरा लेक्चर देख लिया तो एनसीईआरटी के सभी सवाल बन जाएंगे और फिर एनसीईआरटी की आप रीडिंग करोगे तो एनसीईआरटी की एक एक लाइन चिल्ला चिल्ला के बोलेगी कि यस सर ने डायग्राम में मेरे बारे में बात की है। मतलब यहां पे इस लेक्चर के हर एक डायग्राम में, हर एक वर्ड में मिलेगा आपको एनसीईआरटी का स्वाद, एनसीईआरटी का स्वाद। तो मिलते हैं अपन जल्दी नया लेक्चर लेकर, तब तक के लिए रसगुल्ला आर्मी खुश रहें, सुरक्षित रहें। जय हिंद। Thank you, thank you very much guys.